सोनाफी जी एस के की कोविड वैक्सीन को तीसरे चरण के ट्रायल की मंजूरी, ट्रायल के लिए डी सी जी आई से मिली मंजूरी। कोरोना नियमों का पालन न करने पर पी एम मोदी ने जताई चिंता, कहा लापरवाही की जगह नहीं होनी चाहिए। दिल्ली मुंबई समेत आधे से ज्यादा देश में पेट्रोल सौ रुपए के पार, नए पेट्रोलियम मंत्री बोले थोड़ा समय दें। योगी सरकार पेश करेगी नई जनसंख्या नीति, विश्व जनसंख्या दिवस पर घोषित होगी ये नई नीति। चित्रकूट में आज से पांच दिनों तक होगी संघ की बड़ी बैठक, बैठक में आर एस एस चीफ मोहन भागवत, दत्तात्रेय होसबोले व अन्य बड़े पदाधिकारी रहेंगे मौजूद। नमस्कार, स्वागत है आपका prime tv में और मैं हूं आपके साथ प्रिया तिवारी। शुरुआत करते हैं बुलेटिन की। सहारनपुर के एक स्कूल में कोरोना के नियमों की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं और प्राइवेट स्कूल स्विमिंग पूल से कारोबार करता नजर आ रहा है। दरअसल इस स्विमिंग पूल में छोटे छोटे बच्चों सहित सैकड़ों युवक नहाते हुए दिखाई दिए हैं और मात्र सौ रुपए फीस के लालच में लोगों की जिंदगी से खिलवाड़ किया जा रहा है। बड़ा सवाल ये है कि बच्चों की जिंदगी के साथ खुलेआम चल रहे इस खिलवाड़ का जिम्मेदार आखिर कौन है? स्कूल प्रशासन कैसे सरकारी आदेशों के खिलाफ जाकर काम कर रहा है? वहीं कुशीनगर के कई गांवों में बाढ़ का पानी घुस गया है। गंडक नदी में पानी के बहाव में लगातार हो रही बढ़ोतरी और इसी वजह से वाल्मीकि नगर बैराज पर बड़ी गड़क नदी का पानी बढ़कर दो दशमलव अस्सी लाख क्यूसेक हो गया है और अब नदी का जलस्तर तेजी से बढ़ रहा है। नदियों का जलस्तर बढ़ने से रोहुआ नाला भी उफान पर है। हर जगह पानी के भरने से लोग नाव से चलने को मजबूर हो गए हैं। साथ ही कई इलाकों में सड़कों तक पानी पहुंच गया है। वहीं BADAYU में किसानों की लाखों की जमीन पर भूमाफिया ने कब्जा कर रखा है। माफिया ने ऊर्जा प्लांट के नाम से फर्जीवाड़ा करते हुए किसानों की जमीनों को हड़प लिया। जमीन पर कब्जे की जानकारी मिलते ही किसान ने माफिया से बात करने की कोशिश की, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। भूमाफिया ने पीड़ितों को डरा धमकाकर मौके से भगा दिया है। वहीं न्याय पाने की तलाश में पीड़ित और उनके साथ अन्य किसान जिलाधिकारी और उप जिलाधिकारी के पास गए, लेकिन उन्हें हर जगह से निराश होकर ही लौटना पड़ रहा है। पीड़ित ने बताया कि हमने हर अधिकारी को प्रार्थना पत्र दिया, लेकिन आज तक कोई सुनवाई नहीं हुई है।
वहीं हमीरपुर के सदर कोतवाली क्षेत्र में कर्ज से परेशान एक मजदूर ने आत्महत्या कर ली है। मजदूर के आत्महत्या करने की जानकारी मिलते ही उसके परिवार वालों में हड़कंप मच गया। इसके बाद सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। साथ ही पुलिस इस पूरे मामले की जांच पड़ताल भी कर रही है। रुक करते हैं अगली खबर की ओर। कानपुर के चकेरी थाना क्षेत्र में दो युवकों के शव बरामद हुए हैं। शवों के मिलने पर स्थानीय लोगों ने पुलिस की टीम को घटना की जानकारी दी। सूचना मिलने के बाद पुलिस की टीम घटनास्थल पर पहुंच गई। पुलिस ने दोनों शवों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। साथ ही मामले में जांच करने के लिए पुलिस ने जांच के आदेश भी दे दिए हैं। वहीं आगरा के थाना सदर क्षेत्र में आठ वर्षीय बच्चे ने अपने अपहरण की झूठी कहानी बनाकर घर से गायब हो गया है। बच्चे के गायब होने का पता चलते ही उसके पिता पुलिस में शिकायत करने के लिए पहुंच गए। शिकायत के आधार पर फौरन एक्टिव होते हुए पुलिस ने बच्चे को ढूंढ निकाला। पूरे मामले में एस पी सिटी बोत्रे रोहन प्रमोद ने बताया कि बच्चा घर वालों की डांट से नाराज होकर घर से निकल गया था, जिसके बाद बच्चे में खुद ही अपनी किडनैपिंग की कहानी रची है। सी सी टी वी फुटेज के आधार पर बच्चे को बरामद कर लिया गया है।
देखिए, दो दिवस पहले एक छोटा बच्चा आठ साल की उम्र का एक लड़का वो अपने घर से चला गया था। संभवतः माँ बाप के साथ कुछ कहा सुनी होगी, इसलिए नाराज़ होकर वो घर से अपना निकल गया था। आ, उसके पिताजी ने पुलिस स्टेशन कमला नगर पे उसकी कंप्लेंट भी इस प्रकार की की थी। तुरंत उन्हीं को लेके जो है पुलिस टीम तुरंत रवाना हुई। सारे सी सी टी वी फुटेज इत्यादि देखे तो इस लड़के को भी बरामद कर लिया गया। इनिशियली लड़के ने किडनैपिंग की स्टोरी जो है वो बताई थी कि उसको किसी व्यक्ति ने अपने गाड़ी में गाड़ी के डिक्की में डाल के कार की डिक्की में डाल के उसको ले जाने की कोशिश कर रहा था, वहीं से उसने एस्केप किया, वहाँ से वो निकल गया। इस प्रकार के जो काल्पनिक जो है वो एक स्टोरी उसने रची थी। और फिर हम लोगों ने फिर एक बार इसकी तस्दीक की, लगातार सी सी टी वी कैमरा वगैरह भी चेक किए। बाद में उसके पूछताछ करने के बाद उसने बताया कि वो कुछ क्राइम सीरियल्स और इस प्रकार के सीरीज़ जो है वो देखता है।
वहीं आगरा के शाहगंज थाना क्षेत्र में पुलिसकर्मी ने पंखे से लटक कर फांसी लगा ली है। पुलिसकर्मी की आत्महत्या करने की जानकारी मिलते ही पुलिस की टीम मौके पर पहुंची। पुलिस ने घटनास्थल से सुसाइड नोट को भी बरामद किया है। वहीं पुलिस मोबाइल और सुसाइड नोट को लेकर छानबीन में जुट गई है और शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भी भेज दिया गया है। इसी के साथ पुलिस परिवार वालों से पूछताछ भी कर रही है। पुलिस अधिकारी ने बताया कि जांच जारी है, उसी के आधार पर आगे की कार्रवाई की जाएगी।
देखिए, थाना क्षेत्र शाहगंज के रुई की मंडी एरिया में एक पुलिस कांस्टेबल दो हज़ार सोलह बैच का एक कांस्टेबल है, सुशील कुमार नाम है, उनकी सुसाइड की सूचना पुलिस को प्राप्त हुई थी। मौका मुआयना करने के लिए हम लोग आए हैं और साथ ही में फील्ड यूनिट, डॉग स्क्वाड इत्यादि।
वहीं सुल्तानपुर के नगर कोतवाली इलाके में बस को पीछे से आ रही तेज रफ्तार ट्रक ने टक्कर मार दी। इस हादसे में बस में सवार दो युवकों की मौके पर ही मौत हो गई। वहीं इस घटना में कई लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। इसके बाद लोगों ने घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करा दिया है। फिलहाल घायलों का इलाज जारी है।
ये लोग सिक्योरिटी गार्ड वाली सब फैमिलीज थी, ये सब जा रहे थे रुपईडीहा नेपाल बॉर्डर से हैदराबाद को, है ना। और इनका एक्सीडेंट अपने जमोली बॉर्डर और कूड़ेबार आबादी के बीच में हुआ। तो हमारे पास अस्पताल में ये लोग एक बजे करीब आए, ठीक है। और उसके बाद जब देखा गया तो उसमें दो लोगों की मृत्यु हो चुकी थी और सर में गंभीर चोटों की वजह से और पूरा उनका सर जो है खुल गया था, ठीक है। ब्रेन का मैटर, दिमाग का मैटर मैटर सब बाहर निकला हुआ। वो डेड बॉडी को रखवा के उसको फिर पुलिस इंफॉर्मेशन भेजी गई कि ऐसी घटना घटित हुई है। और जो दो लोग की मृत्यु हुई है उन, उनके रिश्तेदारों से नाम पूछ के, तो एक का नाम है प्रेम चलौने, है ना, इनके पुत्र उदय चलौने, और ये वही जिला अक्षम नेपाल के रहने वाले थे, जिनकी उम्र छत्तीस साल थी। और एक लड़का पंद्रह साल की उम्र का महेंद्र भूषाल, पुत्र कमल भूषाल, है ना, ये बर्दिया नेपाल।
एक ये जो रात में काफ़ी लेट में ये सूचना एक प्राप्त हुई थी कि थाना बीकापुर है अयोध्या का, वहाँ पे उधर से काठमांडू से तेलंगाना एक बस जा रही थी कुछ सवारियों को लेके, और जब उधर से ये आ रही थी तो इधर से कोई ट्रक ने उसे टक्कर मारा, जिससे एक्सीडेंट हुआ है और ट्रक भी आगे जाके पलट गई थी। और उस बस को फिर वहाँ पे जो भी मौजूद रहा होगा उसने रेफ़र किया कि आगे सी एस सी है वहाँ पे चले जाएं। पूरे बार सी एस सी लाया गया, उसमें दो व्यक्ति जो थे उन सवार उनकी मृत्यु हो गई है और बाकी सब हल्के फुल्के इंजर्ड हैं और उनको आगे की विधिक कार्रवाई की जाए।
बढ़ते अगली खबर की ओर। बुलंदशहर में आजाद समाज पार्टी के राष्ट्राध्यक्ष चंद्रशेखर के नेतृत्व में साइकिल यात्रा निकाली गई। राष्ट्राध्यक्ष चंद्रशेखर के साइकिल यात्रा में सैकड़ों की संख्या में लोग शामिल हुए। आगामी दो हज़ार बाईस के चुनाव को लेकर भी चंद्रशेखर ने अपनी बात कही। उन्होंने कहा कि चुनाव को लेकर ही साइकिल यात्रा निकाली जा रही है। इस बार चुनाव में हमारी पार्टी अच्छा प्रदर्शन करेगी।
देखिए, एक जुलाई से पूरे उत्तर प्रदेश में साइकिल यात्रा चल रही है। साइकिल यात्रा का जो उद्देश्य है वो है जाति तोड़ो, समाज जोड़ो, भाईचारा बनाओ। पिछले साढ़े चार साल में उत्तर प्रदेश में और सात साल में केंद्र द्वारा जो भाजपा की सरकार द्वारा जो भाईचारा खत्म किया गया है, उस भाईचारे को मजबूत करने और जनता को ये समझाने की चुनाव में उनको धर्म के नाम पे नहीं, अपने मुद्दों के नाम पे वोट देना है।
भैया मेरी माइक बिगड़ जाएगी, माइक पूरी। हमारी आईडी पर नहीं जाएगी, टाइट पे जाएगी।
मेरा सबसे बड़ा जो सवाल है आज सरकार से कि नौजवानों को रोजगार कब मिलेगा?
फोन काटो
बावन परसेंट ओ बी सी को सत्ताईस परसेंट आरक्षण क्यों?
भैया, थोड़ा सा कर लो।
ये गैर बराबरी क्यों भारत के अंदर? और ये गैर बराबरी आपने क्यों बना रखी है?
नितिन तू ही पकड़ ले इनकी भी।
यहाँ महंगाई जो बढ़ गई है, यहाँ जो क्राइम उत्तर प्रदेश में बढ़ रहा है, इसका जवाब कौन देगा? मुख्यमंत्री चुप।
वहीं जौनपुर में सपा के कार्यकर्ताओं ने मंगूरा बादशाहपुर थाने का घेराव किया। सपा के कार्यकर्ताओं ने पुलिस पर गंभीर आरोप लगाए हैं। पुलिस पर आरोप लगा है कि उसने बी डी सी सदस्य को पकड़ लिया। इसी के साथ कहा गया कि सत्ताधारी लोगों की शाह पुलिस वाले इस तरह काम कर रहे हैं। आरोपों के साथ थाने के सामने सपा कार्यकर्ताओं ने जमकर हंगामा किया है।
सर जी, पुलिस प्रशासन द्वारा क्षेत्र पंचायत सदस्य बी डी सी को उठाया जा रहा है। हम सब विरोध कर रहे हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है, तो उल्टा मुकदमा हमारे जो सपा कार्यकर्ता है उनको ऊपर लादा जा रहा है और सारे बी डी सी का अपहरण पुलिस द्वारा किया जा रहा है। पुलिस के साथ पहले पुलिस की गाड़ी जाती है, तब वो लोग जाते हैं, बी जे पी वाले उसको उठा के ले जा रहे हैं। इतना बड़ा अन्याय हो रहा है।
वहीं मैनपुरी के जागीर ब्लॉक में नामांकन के दौरान सपा और भाजपा समर्थकों में जमकर नोकझोंक हुई। हाथापाई के दौरान सपा विधायक की गाड़ी का शीशा टूट गया था। इसी वजह से सपा विधायक को लौटना पड़ा। बाद में मौके पर पहुंचे डी एम और एस पी की मौजूदगी में सपा प्रत्याशी ने अपना नामांकन दाखिल किया। भाजपा प्रत्याशी समर्थकों पर हमला कर नामांकन पत्र फाड़ने के प्रयास का भी आरोप लगाया गया है। ब्लॉक प्रमुख पद को लेकर इस हंगामे के बाद अब भाजपा प्रत्याशी सहित सात नामजद लोगों पर मुकदमा दर्ज किया गया है। इसके अलावा करीब सौ अज्ञात लोगों पर भी मुकदमा दर्ज किया गया है।
आज जागीर ब्लॉक जनपद मैनपुरी में नामांकन के समय में नामांकन स्थल से करीब दो सौ पाँच सौ मीटर दूरी पर भाजपा के प्रत्याशी मुनेश चौहान, उनके समर्थकों और बाद सपा के जो प्रत्याशी ये बिल्लू और आशुतोष, जिनके साथ किशनी क्षेत्र के माननीय विधायक ब्रजेश कठेरिया साहब भी थे, विवाद हुआ कुछ और आपसी धक्का मुक्की भी हुई। कथित रूप से कपड़े फाड़े जाने और साथ में कुछ अन्य चीज़ों को लेकर गाड़ी पर पथराव करने के बाद।
ये हम पहले तो इस घटना की घोर निंदा करते हैं। हमारे माननीय विधायक ब्रजेश कठेरिया जी प्रत्याशी का, बिल्लू प्रत्याशी हैं ब्लॉक प्रमुखी के, उनका पर्चा दाखिल कराने जागीर गए थे और मुझे जानकारी मिली है कि सुबह से ही उनके पीछे कोई एक लाल रंग की गाड़ी पीछे से ही पड़ी थी, जैसे भी ये प्रत्याशी का पर्चा दाखिल न करा सके, और वो उन्होंने करके दिखा दिया। पूरे जनपद में उनका यही था कि किसी भी ब्लॉक में समाजवादी पार्टी के ब्लॉक प्रमुख के प्रत्याशी के पर्चे दाखिल न हो पाए।
वहीं बुलंदशहर के शिकारपुर तहसील पर भारतीय किसान यूनियन के सभी पदाधिकारियों महंगाई के विरोध में प्रदर्शन किया है। डीजल, पेट्रोल, रसोई गैस के बढ़ते दामों को लेकर किसान यूनियन के लोगों ने सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की है और इसी के साथ हंगामा करने वालों ने राष्ट्रपति के नाम एक ज्ञापन अधिकारी को सौंपा है। हंगामे के बाद तहसील अध्यक्ष वीरपाल सिंह ने बताया कि सरकार ने रसोई गैस के दामों में पिछले दो साल में बहुत ज्यादा वृद्धि की है, जिससे किसान मजदूर के घर का चूल्हा भी सही से नहीं चल पा रहा है। वहीं कुशीनगर के पडरौना मार्ग पर बाइक को बचाने के चक्कर में एक गाड़ी बिजली के खंभे से टकरा गई। इस घटना में गाड़ी में सवार करीब छह लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। वहीं सूचना पर पहुंची पुलिस ने घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करा दिया है, जिनमें से दो की हालत अभी गंभीर बनी हुई है। फिलहाल सभी घायलों का इलाज अभी भी जारी है। वहीं जौनपुर में धर्मांतरण कराए जाने के मामले में हिंदू जागरण मंच के लोगों ने हिंदू परिवार के घर के सामने बने एक कमरे को तोड़ दिया। कमरे को तोड़ने के बारे में जानकारी दी गई कि उसके अंदर भारी तादाद में इस्लाम धर्म से जुड़े पोस्टर और झंडे लगे हुए थे। इस वजह से हिंदू जागरण मंच के लोगों ने सारे पोस्टर को भी जला दिया। इसके अलावा एक और जानकारी दी गई है कि इस परिवार की नाबालिग लड़की को मौलाना ने अपहरण कर लिया था। पूरे मामले में पीड़ित परिवार की शिकायत पर सक्रिय हुई पुलिस ने सर्विलांस टीम की मदद से छत्तीस घंटे के अंदर आरोपी मौलाना को गिरफ्तार कर लिया है और लड़की को सकुशल बरामद कर लिया है। वहीं गिरफ्तार आरोपी अख्तर आजमगढ़ जनपद के बरदा थाना क्षेत्र का रहने वाला है।
ये दिनांक छह जुलाई को थाना सराय ख्वाजा अंतर्गत एक नाबालिग लड़की का विपरीत समुदाय के युवक के द्वारा अपहरण के संबंध में सूचना प्राप्त हुई थी। उस पर तत्काल उचित धाराओं में अभियोग पंजीकृत करके पुलिस अधीक्षक महोदय जौनपुर के द्वारा सर्विलांस और स्वाट की टीम को भी लगाया गया था, जिससे कि इसको आज उस नाबालिग अपहृता को और अपहृत करने वाले व्यक्ति को पकड़ा गया है। इसने बताया कि उस दिन ये उसको यहाँ से ले जा करके पहले जौनपुर बस अड्डे पर आया, यहाँ से बस पकड़ा, आजमगढ़ गया। आजमगढ़ से जाने के बाद फिर अम्बेडकर नगर में रात में एक कमरे में होटल का ले करके रहा। आज गोंडा, कल गोंडा जाने का प्लान था, लेकिन किसी कारणवश ये वापस आ रहा था, तो आज इसको जो है मैं।
वहीं कानपुर के बिल्हौर में रोडवेज बस तेज बारिश के दौरान अनियंत्रित होकर क्षेत्र के रसूलपुर गांव के पास अटक नदी में जा गिरी, जिससे बस में सवार यात्रियों में चीख पुकार मच गई। हादसे के दौरान ग्रामीण यात्रियों की मदद के लिए घटनास्थल पर पहुंचे। इसके बाद बस से शीशे को तोड़कर यात्रियों को एक एक करके बाहर निकाला गया। वहीं जानकारी के अनुसार बस करीब पचास यात्रियों को लेकर कन्नौज जा रही थी। क्षेत्र के रसूलपुर मोहनपुरवा गांव के समीप जी टी रोड पर तेज बारिश के दौरान अनियंत्रित होकर रोडवेज बस पुल की लोहे की रेलिंग तोड़कर अटक नदी में जा गिरी थी। वहीं कुशीनगर के पडरौना मार्ग पर बाइक को बचाने के चक्कर में एक गाड़ी बिजली के खंभे से टकरा गई और इस घटना में गाड़ी में सवार करीब छह लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। वहीं सूचना पर पहुंची पुलिस ने घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है, जिसमें दो की हालत अभी भी गंभीर बनी हुई है। फिलहाल सभी घायलों का इलाज अभी भी जारी बताया जा रहा है। तो ये कुशीनगर से खबर है, जहां पर पडरौना मार्ग पर बाइक को बचाने के चक्कर में एक गाड़ी बिजली के खंभे से टकरा गई और इस घटना में गाड़ी में सवार छह लोग गंभीर रूप से झुलस गए हैं। आपको बता दें कि सूचना पर पहुंची पुलिस ने घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करा दिया है, जिसमें से दो की हालत अभी भी गंभीर बनी हुई है। फिलहाल सभी घायलों का इलाज अभी भी जारी है। तो फिलहाल के बुलेटिन में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहिए prime tv.